नमस्कार, मैं हूं चंद्रभान सिंह भदौरिया और आप देख रहे हैं C B Live. कल आपने कई व्हाट्सएप ग्रुपों पर, सोशल मीडिया पर यह देखा होगा कि कई फेक न्यूज़ चल रही थी कि पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान हो गया है। इन न्यूज़ में बताया जा रहा था कि 20, 22 और 24 जनवरी को तीन चरणों में मध्यप्रदेश में पंचायत चुनाव होंगे और आचार संहिता इसी के साथ लग गई है जो अगले दो महीने तक लगी रहेगी। ये भी बताया गया था कि 28 और 30 जनवरी और 1 फरवरी को मतगणना रखी गई है और साथ ही साथ ये दावा किया गया था कि 3 और 5 फरवरी और 6 फरवरी को जनपद और जिला पंचायत के लिए चुनाव होगा, अध्यक्ष उपाध्यक्ष तय होंगे। कई लोगों ने हमको ये लिंक डाली, इस अलग-अलग न्यूज़ पोर्टल ने भी ये न्यूज़ जारी की और हमसे पूछा कि इसकी सच्चाई क्या है और आपने ये जारी क्यों नहीं की। तो जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया था कि हम लोग फैक्ट न्यूज़ नहीं देते हैं, सनसनी फैलाना हमारा उद्देश्य नहीं है, आपको हकीकत बताना हमारा उद्देश्य है। तो ये एक फैक्ट न्यूज़ थी, गलत खबर थी, गलत सूचनाओं पर आधारित थी। न तो कल राज्य निर्वाचन आयोग ने कोई घोषणा की, न सरकार की ओर से कोई इस तरीके का प्रेस रिलीज जारी हुआ। ये सिर्फ एक अनुमान आधारित थी जिसमें एक राज्य निर्वाचन अधिकारी के का कथित रूप से उल्लेख करके इसको जारी किया गया था। तो ये गलत खबर थी। ऐसी किसी भी तारीख की घोषणा, ऐसे किसी भी चुनाव कार्यक्रम की घोषणा पंचायत चुनाव 2021 के लिए राज्य निर्वाचन आयोग मध्यप्रदेश ने नहीं की है। तो आज 20 दिसंबर है और 20 दिसंबर का जो स्टेटस है हम आपको बता रहे हैं कि आज की तारीख तक भी कोई घोषणा नहीं हुई है। इसीलिए आप इस तरीके की न्यूज़ लिंक को जो भ्रम फैलाने वाली हैं, जिनकी विश्वसनीयता संदिग्ध है, उसको आप सच न मानें। और सच यही है कि अभी तक राज्य निर्वाचन आयोग ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की है, कोई तारीख का ऐलान नहीं किया है। जैसे ही आयोग की ओर से कोई तारीख जारी होगी, प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, हम आपको लाइव बताएंगे और आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में खुद सुनेंगे कि लाइव क्या कहा है आयोग ने, कौन सी तारीखें जारी हुई हैं, कौन सी मतगणना और कौन सी मतदान की तारीखें हैं, सब कुछ आपको बताएंगे। इसीलिए हम आपसे कहते हैं कि आप जुड़िए हमारे साथ, क्योंकि आपको सही खबर इसी प्लेटफॉर्म पे मिलेगी। फिर से आग्रह है, चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सही और सटीक खबरों की नोटिफिकेशन तत्काल मिल सके। आज के लिए इतना ही। जब भी अपडेट होगा फिर से आपके बीच हाजिर हो जाऊंगा।